ऐएफॉन थर्टीनगैस में लेने के प्लान कर रहे हो तो इस Q9 किया offer मिलने वाला है और ऐफॉन 13 ब्लाइं बढ़ने वाला है और आईफॉन 13 सिर्फ और सिर्फ तीज़र में मिल जाएगा यह कहीं से भी नहीं हो सकता देखिए एक लॉजिक की बात है मतलब एक संस की बात है आइफोन थर्टीन जो भी फिफ्टी प्लस है वह आपको कहां से तीज़र मिल जाएगा इतना डिसकांट नहीं होता है तो बात करता हूं क्या आइफोन थर्टीन जो है वह बहुत ही बढ़ता रहता है कम होता रहता है बहुत ही पिछले बार सेल में एरांड फॉर्टी टू-फॉर्टी तक आया था जो बढ़िया प्राइस थी बहुत अच्छा प्राइस था उस टाइम पे भी अब क्या इस बार भी फॉर्टी टू-फॉर्टी नहीं इस बार आपको अराम से थर्टी एट थर्टी सेवन में मिलेगा आप इसको अगर कार्ड ओफर मिल जाए तो पैटिस यह च्छतिस जार तक आपको आइफोन थर्टीन मिल सकता है बट उससे नीचे नहीं मिलेगा और मैं यह भी पता दे रहा हूं कि बहुत लिमिटेड जो है है यहां पर आपको लोगों को मिलने वाला है थर्टी फाइफ थर्टी सेवन में उसके बाद इसका प्राइस फिर फॉर्टी सम्तिंग प्लस हो जाएगा तो बहुत ही लिमिटेड लोगों को मिलेगा अगर आप अगर इस काफर आता है तो फिल्पकार्ट प्लस मैंबशिए आपको बहुत जरूरी होगी और आप अगर आप अमजान में जाते ओंतो आपको बहुत ज़्यूरी होगी दिखिए यह सब टी जी नहीं होती है इसमें आपको पहले एक दिन एक दिन में मिलना चाहिए जब सब नॉ design इसका बहुत ही premium मिलता है आपको यहां पर आपको जो डिस्प्लेय है वह 6.1 इंच का OLED पैनल मिलता है यहां पर आपको जो quality होगी न वो बहुत premium होने वाली यहां पर आपको को issue नहीं होता दिन आपको chipset जो मिलता है वो है पर 14 वाला chipset मिलता है यहां पर मैंने इसकी quality देखी तो बहुत अच्छे camera quality है क्योंकि मैं गया था जब फोन लेने जा रहा था तो मैं एक iPhone के जो इनका है बहुत सारी कहीं कहीं आई next होता है कहीं कहीं उनका changes है तो मैंने 13 भी देखा 14 भी देखा 15 भी देखा तो 13 का camera अच्छा था बैटरी की बात करतों बैटरी भी इसकी अच्छी है कंपेर तो 12 की तो बिल्कल हुए आप लोगों इस बापाई मत करना 13 ले ले लेना अगर आपका budget इतना है तो और फिप्लर के बिल इंडिया इस इस इतना काऊंगा आपको बताएंगे और सेक्टेमबर की मत में इस पिछले बार उक्टोबर में रही थी तो होता कि आई साल अगर लेना चाहें तो कमेंट करें बताएंगे तो बने रहें लाइक करें को में दिए चानल को सब्सक्राइब करें इस वीडियो